Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम बनाने वाले हैं एक हेल्दी नाश्ता जो सबको बहुत पसंद आएगा और ये आसानी से बन जाएगा। बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत टेस्टी भी रहेगा, जो कि सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलो बनाते हैं नया नाश्ता। इसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला हुआ है, सिर्फ आधा चम्मच ही तेल लिया हुआ है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा। मैंने यहाँ पे अदरक और लहसुन की पेस्ट की हुई है, वो मैं डाल रही हूँ एक चम्मच इसमें। इस इसी में मैं अभी डालूँगी हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने तीन चार हरी मिर्च बारीक काट के रख दी थी, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। अब इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे, ये पक जाए इसके बाद अब हम डालेंगे इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी थोड़ा सा पका लेंगे, ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट तक के इसको ऐसे ही फ्राई करना है। अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। मैंने बारीक काट के पत्ता गोभी रख दी थी, वो एक कटोरी मैं इसमें डाल रही हूँ। बहुत ही हेल्दी ऐसे नाश्ता बनने वाला है। और इसमें अब हम डालेंगे एक किसा हुआ गाजर। अब इसमें डालेंगे आधा कटोरी मटर दाने। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको ढक के हम दो मिनट तक के पकने देंगे। देखो दो मिनट हो चुके हैं, ये थोड़ा सा पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, इससे इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। स्वादानुसार नमक, एक चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें मिर्च हरी मिर्च डाली हुई है इसलिए लाल मिर्च पाउडर थोड़ा कम ही डालना। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम डालेंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसको भी हम दो मिनट के लिए ढक के पकने देंगे। ये देखो, ये भी थोड़ा सा पक चुका है। मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू उबाल के रख दिए थे, उसको मैंने कीस लिया है। अब और ये इसमें डाल रही हूँ। अब ये सारे इंग्रेडिएंट को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि आलू में पूरा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। देखो, इसको ऐसे ही पूरा अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही टेस्टी ऐसे नाश्ता बनेगा, सबको बहुत पसंद भी आएगा। ये देखो, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। बस इसको इतना मिक्स होने तक ही पकाना है। इसके बाद हम इसको भी निकाल लेंगे अभी एक मिक्सिंग बॉल में। और इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने के लिए बाजू में रख देंगे। मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच मैदा। आप चाहे तो इसमें चावल का आटा भी ले सकते हो। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक और इसकी हम पेस्ट करने वाले हैं। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको हम भिगोएंगे। बहुत ज़्यादा पतली पेस्ट नहीं करनी है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही इसकी पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखो, ये ऐसे ही पेस्ट हमें तैयार करनी है। हमने जो मिक्सचर तैयार करके रखा था वो थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें डालने वाले हैं धनिया। धनिया ऊपर से डालने से इसकी टेस्ट बहुत अच्छी आती है। अब इसमें मैं मिलाने वाली हूँ तीन चम्मच ब्रेड क्रम्स। मैंने पाँच छः ब्रेड बारीक मिक्सर में बारीक करके रख दिए थे। इसमें से तीन चम्मच मैंने इसमें डाल दिए हैं। ये इसमें बॉन्डिंग का काम करेगा। देखो, इसको ऐसे ही हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से तैयार हो चुका है। अभी हमें बनाने हैं इसके cutlet. तो आपको जिस भी आकार का cutlet बनाना है आप इससे बना सकते हो। मैं इसको इस आकार में cutlet बना के बाजू में रख दूंगी। ऐसे ही बाकी के मिक्सचर के भी कटलेट्स तैयार करके रख देना है। इसको अच्छे से प्रेस करके अच्छा जो भी आपको साइज चाहिए उस साइज में आप इसको बना सकते हो। ये देखो, ये मेरे कटलेट्स तैयार हो चुके हैं। मैंने इस, इसे तैयार करके रख दिए हैं। अभी हमें इसे तलना है। तो यहाँ पे मैंने जो मैदे का पेस्ट तैयार किया हुआ था।
इस पेस्ट से इसको कवर करने के बाद इसको मैं डाल रही हूँ ब्रेड क्रम्स में और इसमें भी मैं अच्छे से इसको कवर कर लूँगी ताकि जब भी ये तलेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। ये देखो, ये पूरे कटलेट्स हमारे तैयार हो चुके हैं। अभी हमें इसको करना है फ्राई। आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो, शैलो फ्राई भी कर सकते हो। मैं इसमें कर रही हूँ उसको डीप फ्राई। तो इसलिए जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हम cutlet डाल देंगे और इसको एकदम मीडियम आंच पे पकाना है। देखो, जब ये नीचे से ब्राउन हो जाए तब इसको हम पलटा देंगे। देखो कितना मस्त कलर आया हुआ है उसमें। अब दूसरी साइड से भी इसको हम पकने देंगे। इसको ऐसे ही उल्टा पलटा कर दोनों तरफ से ब्राउन होने तक के अच्छे से पकने देना है। ये देखो, दोनों साइड से अच्छे से पक चुके हैं, मस्त दिख रहे हैं, एकदम क्रिस्पी ऐसे दिख रहे हैं। चलो अब हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी ऐसे कटलेट्स बनेंगे वो जो गर्मा गर्म खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बाकी के जो बचे हुए हैं वो भी हम ऐसे ही एक एक करके पका लेंगे। ये देखो, ये बन गए हमारे mix veg cutlets. आप इसमें आपको जो भी पसंद हो सब्जियां डाल भी सकते हो, नहीं पसंद है उसको स्किप भी कर सकते हो। देखो कितने मस्त दिख रहे हैं, ऊपर से एकदम क्रिस्पी बने हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं और अंदर से भी अच्छे से पक चुके हैं। ये देखो कितने मस्त बने हुए हैं और ये ग्रीन चटनी के साथ और टमाटो सॉस के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। Thank you.